नमस्कार, मेरा नाम है अभिषेक कुमार और मैं आप सबका स्वागत करता हूं Magnet Brains NTSE platform पे। तो अगर आप लोगों को भीड़ में से अलग होना और अपने टैलेंट को निखार के नेशनल लेवल पे दिखाना है तो Magnet Brains आप लोगों के साथ खड़ा है। यस, उस भीड़ में से आप लोगों को अलग करने के लिए Magnet Brains लाया है आप लोगों के लिए ये ntse platform. तो इस वीडियो में एक नया टॉपिक, एक बहुत अच्छा टॉपिक जो आप लोगों को मिल रहा है वो है Situation Reaction Test. यस, किसी भी सिचुएशन में आपका कितनी गंभीरता होती है, आप कितनी जल्दी उसमें एक्शन ले सकते हो, इसको चेक करने के लिए, इसको टेस्ट करने के लिए एक नेशनल लेवल पे जो टेस्ट हो रहा है ये आप में संभावनाएं खोजी जाती हैं। मतलब आप में यही तो टैलेंट सर्च किया जा रहा है कि भाई how fast you are in taking a decision, क्या आप में वो क्वालिटीज हैं, क्या आप में वो ऑफिसर क्वालिटीज हैं, क्या आप में वो ऑफिशियल क्वालिटीज हैं कि आप अपनी लाइफ के आसपास हो रही सिचुएशंस में कैसा बिहेव कर पाते हो। तो इस चीज को इस एग्जाम में बहुत अहमियत दी जाती है और कहीं ना कहीं एक आधा क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो what is your thinking at present जब आपके पास कोई एंटी सिचुएशन आ जाए, कोई ऐसी सिचुएशन जिसके लिए आप रेडी नहीं हैं और कितनी जल्दी उस पर डिसीजन ले पाते हैं, कितनी जल्दी अपने दिमाग को दौड़ा पाते हैं और सामने वाले की हेल्प कर पाते हैं। तो यहां पे आपको काम करेगा आपके बड़ों द्वारा दी हुई सीख। तो आपके घर में जो बचपन से आप लोगों को सीख दी गई है कि हमेशा अच्छा करो, अच्छा दिखाओ, अच्छा करने का विचार अपने आसपास हमेशा एक पॉजिटिव ऑरा रखो, इसी चीज का एक टेस्ट है ये वाले क्वेश्चंस। तो यहां पे जो आपको क्वेश्चंस मिल रहे हैं ये आपकी डेली लाइफ रिलेटेड सिचुएशंस हैं जो आपको देखने को मिल सकती हैं या इन सिचुएशन से कहीं ना कहीं आप लोगों का आमना सामना हुआ होगा। तो यहां पे एक छोटी सी लाइन जो मैंने लिखी हुई है कि ये टेस्ट क्यों लिया जाता है। This test is mainly to जज अ कैंडिडेट्स एबिलिटी। कैंडिडेट की एबिलिटी को चेक करने के लिए इस टेस्ट को लिया जाता है। To use his और हर प्रेजेंस ऑफ माइंड, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक करने के लिए कि how you tackle a given situation. अगर कोई सिचुएशन आपके सामने आ जाए तो उसको आप कैसे टैकल कर पाते हो, क्या आप एकदम नेगेटिव साइड चले जाओगे या आप एक पॉजिटिव ऑरा रखते हुए कहीं पे एक्शन ले पाओगे, ठीक है, और उस एक्शन का कितना पॉजिटिव नेचर मिलने वाला है, तो क्या पॉजिटिव नेचर होने वाला है इसका भी आपको दिमाग में ध्यान रखना है, ठीक है। तो इसलिए मैं कई बार अपने स्टूडेंट से बोलता हूं कि भैया चेस खेलना स्टार्ट करो, चेस खेलना, सुडोकू खेलना, ये ऐसे गेम्स हैं जो आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को जीवित रखेंगे, ठीक है। उस समय आपको क्या करना है, कैसे एक्शन लेना है और उस एक्शन का क्या रिजल्ट होने वाला है, उसको भी अगर आप लोगों ने पहले से देख लिया तो आप लोगों के लिए इस तरह के टेस्ट देने बहुत आसान हो जाते हैं। और ये टेस्ट सिर्फ इसी एग्जाम में नहीं, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आपको फेस करना पड़ेगा।
अगर आप लोग कहीं ना कहीं आगे इन फ्यूचर डिफेंस में जाना चाहते हैं तो डिफेंस में तो ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो इस तरह के क्वेश्चंस अब आपके सामने हैं। तो इस वीडियो में मैं अराउंड 15 क्वेश्चंस को आपके सामने लाऊँगा और हमें कैसे सिचुएशन को देखना है, क्या पॉजिटिव नेचर होने वाला है, उसका फ्यूचर में क्या होगा, क्या पॉजिटिव पार्ट निकल के आएगा, तो इन चीजों पे हम लोग बात करेंगे। चलिए चालू करते हैं कि भाई किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल आप लोगों के सामने है, जैसे कि आपको एक सवाल दिया गया कि while travelling in a train, आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं और you notice, आपने ये चीज देखा कि a man from the coach, एक इंसान जो कि कोच में आपके साथ बैठा था, behind your fall of the train, और वो ट्रेन से गिर गया, ठीक है। तो you would, आप कैसे एक्शन लोगे? अब यहाँ पे आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, ठीक है। तो आपका यहीं पर प्रेजेंस चेक किया जा रहा है, आपके विचारों को चेक किया जा रहा है, आपके एक्शंस को चेक किया जा रहा है, ठीक है। अब बात को समझना, पहले ऑप्शन में लिखा है पुल द अलार्म चेन, क्या आप भागेंगे और चेन को खींचेंगे? Pull alarm chain so that the train may stop and the man may be helped, और ट्रेन को रोका जा सके और उस आदमी की हेल्प की जा सके। आपका एक्शन क्या होने वाला है, ये इसमें से चार ऑप्शन है जिसको आपको किसी एक को टिक करना है। ये उस समय की आपका पॉजिटिव ऑरा और नेगेटिव ऑरा, जिसको हम बोलते हैं कि आपकी सोच पे डिपेंड करता है कि आप कैसे एक्शन लेंगे। सेकंड पॉइंट में लिखा है shout at the falling man, जैसे ही वो आदमी गिरा तो आपने चिल्लाना चालू कर दिया, ठीक है। Asking him to get up quickly and run fast to catch the train, जो आदमी चलती ट्रेन से गिर गया आप उस पर चिल्ला के उसको बोलोगे भैया जल्दी उठो और तेज दौड़ो और ट्रेन को पकड़ो। कैसा एक्शन होने वाला है। तीसरे पॉइंट में लिखा है जंप ऑफ द ट्रेन, क्या आप खुद ट्रेन से जंप कर देंगे बाहर to assist the falling man, वो जो आदमी पहले नीचे गिरा था उसकी हेल्प करने के लिए, ठीक है। फोर्थ पॉइंट में लिखा है wait till the train stops, और क्या आप ट्रेन में शांति से बैठे रहेंगे और आप वेट करेंगे कि ट्रेन नेक्स्ट स्टेशन या कहीं पे आगे जाके रुकेगी तो मैं नेक्स्ट स्टेशन पे इंफॉर्मेशन दूँगा रेलवे स्टाफ को कि पीछे कोई आदमी गिर गया था उसको जाके उठा लो। तो आप उस समय कैसे एक्शन करने वाले हो? अब यहाँ पे देखो, अगर मैं इन पॉइंट्स को पढ़ता हूँ तो इन पॉइंट्स को पढ़ने के बाद मैं आगे का फ्यूचर भी सोचूँगा कि भाई मैं, मैं अगर इस स्थिति में होता या आप इस स्थिति में होते और आप वो ट्रैवलिंग करने वाले इंसान होते ज-, जिसके साथ में कोई बंदा ट्रेन से गिर गया है, तो उस समय आप जो भी एक्शन लेते इन चार में से उसका फ्यूचर रिजल्ट क्या होता। अब बात को समझना, अगर मैं बी पॉइंट को पढ़ूं, यहां पे लिखा है shout at the falling man, आप गिरे हुए इंसान पे चिल्लाते, उसको बोलते भैया उठो भागो और चलती ट्रेन को पकड़ो, तो उस समय क्या होता, उसका फ्यूचर क्या होता। देखो कोई आदमी अगर चलती ट्रेन से गिरा है तो कोई बात नहीं, मतलब कुछ नहीं, उसको हल्की सी चोट वोट तो आई होगी, या हो सकता है उसको मैक्स चोट आई हो। आप चिल्ला रहे हो, ट्रेन चल रही है, उसको बोल रहे हो भैया उठ और भाग और ट्रेन पकड़, तो सोचो कैसा फ्यूचर होता, क्या वो उठ पाता, क्या वो भाग पाता, क्या उसको जो चोटें लगी थी क्या उसमें वो एक्शन ले पाता? नहीं। तो यहाँ पे, यहाँ पे ये चीज तो पॉसिबल थी नहीं कहीं से भी कहीं तक, क्योंकि जो आदमी चलती ट्रेन से गिरा है उसको चोट तो लगी होगी, ठीक है। अब सी पॉइंट में लिखा है jump off the train to assist the falling man. कोई आदमी गिरा, आपने भी छलांग लगा दी उसकी हेल्प करने के लिए, तो भाई वो आदमी गिरा, उसको चोट लगी होगी और तुमने एक्शन लेने के लिए खुद भी छलांग लगा दी, तो आपको भी तो लगेगी, फिर आपकी हेल्प करने कौन आएगा, ठीक है। तो ये भी पॉइंट कहीं ना कहीं गलत है, ठीक है। फ्यूचर का सोचो क्या होने वाला है, अगर आप भी कूद गए तो आपको भी तो लगेगी। लास्ट पॉइंट में लिखा है wait till the train stops. आप आराम से वेट करेंगे, बैठे रहेंगे अपने कोच में और वेट करेंगे कि कोई नया स्टेशन आएगा, मैं उस स्टेशन में रेलवे वालों को बोलूंगा कि जाइए पीछे कोई गिरा है उसको उठा लीजिए। तो ये भी पॉसिबल नहीं हो सकता है तब तक उस बेचारे के साथ कोई ट्रेजेडी हो जाए, हो सकता है वो जितना गंभीर गिरा था उसके साथ कुछ हो जाए, ठीक है। तो ये चीज मत करना, ठीक है। तो ये तीनों चीजें मेरी नजर में गलत है। उसी समय अगर मैं अपना प्रेजेंस ऑफ माइंड यूज करूं और मैं सोचूं कि भाई ट्रेन में वो जो इमरजेंसी बेल दी रहती है, वो जो चेन दी रहती है, वो दी किस लिए? इसलिए तो दी है कि आप एक्शन लो, खुद को हानि ना पहुंचाते हुए, ठीक है, दूसरों को हानि ना पहुंचाते हुए, समय का वेट ना करते हुए, उसी समय अगर प्रेजेंस ऑफ माइंड का यूज किया जाए तो भाई ट्रेन में जो इमरजेंसी बेल दी है मैं उसको दबा देता या चेन खींच देता, सो that train रुक जाती। रुकते ही बहुत सारे लोग थे जो उसकी हेल्प कर सकते थे। तो आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड यहां पे काम किया, आपने वो ट्रेन की चेन पुल की और आप उस बंदे की हेल्प करने के लिए फिर नीचे उतरे। अब इसमें क्या होगा, ट्रेन भी रुकेगा, रेलवे स्टाफ भी आपके साथ है, कई दूसरे पैसेंजर भी आपके साथ हैं जो और दिमाग लगा सकते हैं। हो सकता है इतने सारे पैसेंजर्स में कोई डॉक्टर भी हो जो उस समय उसकी हेल्प कर पाए। तो ये होता है प्रेजेंस ऑफ माइंड। मैं कहूंगा कि अगर मैं स्थिति में होता तो मैं ए पॉइंट पे क्लिक करता। तो आपको यही चीज एग्जाम में करनी है, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को चेक किया जाएगा। तो एक एग्जाम्पल के थ्रू मैंने ये चीज आप लोगों को समझाई। बोर्ड करते हैं क्लियर। अगर अब चेक करने वाला जो हमारा एग्जामिनर होगा वो भी यही चीजें आप में चेक करेगा और उसकी नजर में यही पॉइंट सबसे पहले आएगा और वो भी कहेगा यस आप लोगों का जो विचार है वो बहुत अच्छा है, इसको फ्यूचर में अगर कभी ऐसी स्थिति बनती है तो फ्यूचर में आप हमारे काम के हो, आप एक ऑफिसर पोस्ट पे बैठने वाले इंसान हो जो कि अच्छा एक्शन कर सकता है, अच्छे चीके, अच्छे तरीके से सिचुएशन को हैंडल कर सकता है। तो इस प्रकार से एग्जाम्पल नंबर वन का मेरी नजर में आंसर ए था और आप देख रहे हैं ग्रीन टिक भी उस पर आया।
मूव करते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके मैं और समझाता हूं। एक एग्जाम्पल और है आपके सामने, यहां पे बोला है when you see a very old lady. अब आप रोड पे कहीं चल रहे हैं या आप जा रहे हैं, वहां पे आपने किसी बहुत ओल्ड एज इंसान को देखा, ठीक है, और यहाँ पे एक चीज, यहाँ पे दो चीजें बात की गई हैं, एक तो शब्द बोला है ओल्ड, दूसरा बोला है फीमेल कैंडिडेट के लिए, लेडी के लिए। तो बचपन से हमें सिखाया गया है कि फीमेल्स फर्स्ट, ठीक है। तो आपको यही विचार अपने दिमाग में रखने कि एक तो फीमेल कैंडिडेट है, दूसरा वो बहुत ओल्ड है, ठीक है। इस केस में आप क्या करोगे? When you see a very old lady trying to cross the road, वो अगर रोड को क्रॉस करना चाह रही है तो उस समय आप किस तरीके से बिहेव करोगे as a young candidate, as a student, as a young person, आप कैसे आगे बढ़ के आएंगे, उस ओल्ड लेडी की हेल्प कर पाएंगे। अब देखो यहाँ पे चार ऑप्शन लिखे हैं, यही आपके विचार व्यक्त करेंगे। देखना, आस्क समवन टू हेल्प हर, आप एक जगह खड़े रहेंगे, आप देख रहे हैं कोई लेडी कोशिश कर रही है रोड क्रॉस करने की, आप दूसरे इंसान से बोलोगे भाई जाओ उसकी हेल्प करो, तो क्या मतलब, आप भी तो यंग हो, आप भी तो हेल्प कर सकते हो। तो यहां पे बोल रहा है ask someone to help her, तो यहां पे इस तरीके से नहीं भाई, हम किसी और को क्यों बोले, क्यों ना खुद इनिशिएटिव लें। सेकंड पॉइंट में बोला है गो एंड हेल्प हर, मैं खुद जाऊंगा, उसकी हेल्प करूंगा, उसको रोड क्रॉस कराऊंगा, बहुत अच्छा ऑप्शन लग रहा है। तीसरा दिया है wait till she crosses the road, आप एक जगह खड़े रहेंगे और देखते रहेंगे, निहारते रहेंगे, चलो देखते हैं वो रोड कैसे क्रॉस करती है। तो ये हमारी जो इंडियन मेंटेलिटी है कि कुछ भी एक्शन, कुछ भी रिएक्शन, कुछ भी सिचुएशन चल रही है उसको खड़े होके देखने की, भाई अगर कुछ गलत स्थिति दिख रही है तो खुद एक्शन लो, खुद जाओ, खुद इनिशिएटिव लो, ठीक है। तो मेरे हिसाब से बी ऑप्शन मुझे यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन लग रहा है जो मैं टिक करूंगा। डी ऑप्शन में दिया है इग्नोर एंड मूव ऑन, छोड़ दो, वो रोड क्रॉस कर रही है, बड़ी है, वो खुद रोड क्रॉस कर लेंगी, हम अपना काम करते हैं। तो ये बहुत गलत सिचुएशन है। कभी आपके सामने लाइफ में ऐसी सिचुएशन बने तो अगर आपके पास समय है और अगर आपकी सिचुएशन सही है उस समय, ठीक है, आप फिजिकली फिट हैं और आप अगर यंग हैं तो आप जाइए उन लेडी की हेल्प करिए, क्योंकि वो ओल्ड लेडी है, ठीक है, खुद हेल्प करिए, उनको रोड क्रॉस कराइए और फिर अपने काम पे निकलिए। तो एक बहुत अच्छा सवाल आपके सामने और आप में यही चेक किया गया आपका पॉजिटिव नेचर, ठीक है। तो एग्जाम्पल टू मेरे हिसाब से बी ऑप्शन होना चाहिए, ठीक है। तो देखिएगा बी पे ग्रीन टिक आ गया। तो इस तरीके से आपके सामने मैं दो एग्जाम्पल लेकर आया, मैंने समझाया आपको कि करना क्या है, ठीक है। तो यहां पे जो भी सवाल आए वहां पे आपको खुद को रखना है, अपने आप को फिजिकली फिट समझते हुए जवाब देना है, मेंटली स्ट्रांग और फिजिकली फिट, ठीक है। तो इस तरह के जब भी सिचुएशंस आपके सामने आए तो आपको पॉजिटिवली बिहेव करना है, जो बचपन से चीजें सिखाई गई हैं वो यहाँ पे अप्लाई करनी है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, क्योंकि यही आप में वो क्वालिटीज बताते हैं।
यही आप में ये बताते हैं कि आप में वो टैलेंट है क्या, क्या आप नेशनल लेवल पे उस चीज को फेस कर पाएंगे, ठीक है। तो मैंने जब आप लोगों को ओवरव्यू दिया था ntse exam के बारे में, मैंने आपको तब भी समझाया था कि नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन आपके फ्यूचर के लिए, आज के लिए नहीं है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ अपना फाइनेंशियल चीजें मत देखो, यहाँ पे आप कहाँ गवर्नमेंट को सर्व करने वाले हो, क्योंकि वो आपको हायर कर रहे हैं, आप उनके स्टूडेंट हो जाओगे, अब वो आपको सपोर्ट दे रहे हैं, तो वो सिर्फ क्रीमी लेयर को उठाते हैं और क्रीमी लेयर में ये सब सिचुएशंस चेक की जाती हैं, ठीक है। चलिए पहला सवाल उठाते हैं इस वीडियो का। तो पहला सवाल क्या है, तो क्वेश्चन देखिएगा। To each of the following questions four probable probable answers have been given as alternative. तो आपके सामने कुछ सवाल हैं, उनके चार ऑप्शंस दिए हुए हैं। सिलेक्ट द बेस्ट ऑल्टरनेटिव। आप उन चार ऑप्शन में से कोई एक बेस्ट ऑल्टरनेटिव को टिक करिए जो आपकी नजर में बेस्ट है, ठीक है। और मेरे हिसाब से आंसर वही टिक करिएगा, अपने आप को फिजिकली फिट पाते हुए, अपना मेंटल स्टेटस अच्छा रखते हुए आपको उस सिचुएशन में खुद उतर के फिर जवाब देना है, ठीक है। Select the best alternative as your answer. पहला क्वेश्चन है, your school has organised a money donation camp. आपके स्कूल में एक मनी डोनेशन का कैंप, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है, ठीक है। और कई स्कूलों में इस तरह के कैंप लगाए जाते हैं, ठीक है। क्या बोला है, your school has organised a money donation camp for the education of poor children. You, ठीक है, यू, यू के आगे चार ऑप्शन दिए हैं, आपका रोल वहां पे क्या होगा। तो देखो, कभी भी स्कूल में या किसी भी लेवल पे अगर कोई फंक्शन हो रहा है तो पहली कोशिश खुद पार्ट लो, उस फंक्शन को अटेंड करो, सो that आप में वो कैपेबिलिटीज आए किसी चीज को अटेंड करने की, किसी चीज को फंक्शन को करने की और खुद उसमें इनिशिएट करने की, ठीक है, खुद अपना दिमाग लगाने की, क्योंकि वहां पे कई सिचुएशंस आपको मिलेंगी जो आपको हैंडल करनी है। तो आपको खुद एक तो आगे बढ़ के आना है। अब अगर आपके स्कूल में कोई कैंप ऑर्गेनाइज हो रहा है और वो भी मनी डोनेशन कैंप है, तो चार जो चीजें दी हैं उनको पहले शांत भरे भाव से पढ़ो, ठीक है, अपने मन को शांत रखते हुए पहले चारों कंडीशन पढ़ो। पहला कंडीशन क्या लिखा है, Persuade your friends to donate. आप क्या करोगे, आप अपने दोस्तों को जाके जबरदस्ती करोगे या उनको मनाने की कोशिश करोगे कि भाई तू पैसा डोनेट कर, पहली स्थिति। तो ये चीज तो अच्छी चीज है, कर सकते हैं। दूसरी चीज, donate your savings partially at the camp. आप उस कैंप में खुद का जमा राशि जो आपने सेविंग करके रखी है अपने मनी बैंक में, उसमें से कुछ पार्ट निकाल के वहां पे कैंप में जमा करोगे। ये भी एक अच्छी चीज है जो चीज हम कर सकते हैं। तीसरी चीज दी है, do not believe in this kind of donation and decide not to attend. या उस समय आप ये विचार आएगा आपके दिमाग में कि छोड़ो ये सब फालतू के काम है, इनको नहीं करना, क्या इस तरह के विचार आएंगे और आप अपने काम से काम रखोगे, ठीक है, उस कैंप में पार्ट नहीं बनोगे। तो ये तो बहुत गलत पार्ट है, एकदम नेगेटिव ऑरा, ठीक है।
Ask your parents to donate money, क्या आप अपने पेरेंट्स के पास जाएंगे और उनसे बोलेंगे कि वो उस कैंप में जो लगा हुआ है आपके स्कूल में उसमें पैसा डोनेट करें? तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है। अब यहां पे समझना, मैंने क्या बोला कि आपको खुद वहां पे रहना है, ठीक है, आपको खुद इनिशिएटिव लेना है, खुद उस सिचुएशन में रहते हुए आप क्या एक्शन ले सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को अपने दिमाग में याद रखते हुए, ध्यान रखते हुए इन सवालों का जवाब देना है। तो अगर हम यहाँ होते तो बात को समझना, हम खुद वहां होते तो हमें अपने लेवल पे एक्शन करना है, ठीक है, हमें किसी पे डिपेंड नहीं रहना। तो मम्मी पापा, हम घर जाते हैं, मम्मी पापा से कहते हैं पैसे डिनोट करो, तो कहीं ना कहीं आप किसी से हेल्प ले रहे हो, अपने मम्मी पापा से हेल्प ले रहे हो। देखो पहला तो यहाँ पे कट गया, क्यों कट गया? द रीजन इज बीइंग ये था चीज आपके पास, लेकिन आपको क्योंकि ये स्टेटमेंट भी दिया है donate your savings partially at the camp, मैं उस समय खुद क्या एक्शन ले पाता जो मेरी खुद की सेविंग है, ठीक है, किसी की हेल्प ना लेते हुए मैं क्या कर सकता हूं, मैं कैसे इनिशिएटिव ले सकता हूं। तो मैं क्या करता उस समय खुद की सेविंग में से एक पार्ट निकालता जो मैं गरीब बच्चों की एजुकेशन में खर्च करने के लिए देता, ठीक है। तो डोनेट करने के लिए खुद आगे आना है, किसी की हेल्प लेके फिर काम नहीं करना, ठीक है। तो इस चीज को भी ध्यान रखना। Persuade your friends to donate, उसके बाद पहले मैं खुद डोनेट करता, फिर किसी से बोलता कि भाई आप भी दीजिए, आप भी डोनेट करिए। तो ये एक्शन बाद में होता, पहला जो एक्शन लिया जाता वो ये कि मैं खुद इनिशिएटिव लेता, ठीक है। तो यहां पे मैं कहूंगा कि B option is the best option जब मैं सेल्फ की बात करूंगा, जब मैं अपने लेवल पे आके बात करूंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन का बी पार्ट मेरा जवाब होना चाहिए था, चेक कर लेते हैं। यस, देखिएगा ग्रीन टिक भी आया है कहां पे, बी पार्ट पे। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। सेकंड सवाल में हमें क्या सिचुएशन दी है, you are getting late for your school, आप अपने स्कूल के लिए लेट हो रहे हो, ठीक है, and no bus is available, और स्कूल जाने के लिए आपको डेली बस लगती है। ऐसा मान लीजिए स्कूल की कोई बस नहीं चल रही, आप ऐसे सिचुएशन को मान लीजिए, ठीक है, ये नहीं कि हम तो स्कूल बस से जाते हैं और बस हमारे स्कूल वाले ही प्रोवाइड करते हैं, तो वो चीजें नहीं सोचनी दिमाग में, तुम्हें उस सिचुएशन में खुद उतरना है जहां पे आपको खुद खड़े होना है, बस का वेट करना है और अभी कोई बस नहीं आ रही और आप स्कूल के लिए लेट हो रहे हो। अब इस सिचुएशन में आप क्या करोगे, इन सच सिचुएशन आप क्या करोगे? तो यहां पे अगेन चार चीजें आपके सामने लिखी हैं। पहला क्या, यू स्टार्ट वॉकिंग, आप स्कूल के लिए पैदल चलना स्टार्ट कर दोगे। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है कि अगर कोई भी नहीं मिल रहा तो मैं अपने स्कूल के लिए पैदल चलना चालू कर दिया, ठीक है, एक चीज आगे की भी, लेकिन वर्ड्स को पढ़ना, ठीक है, ये आपकी खुद की बात हो रही है, बहुत अच्छा पॉइंट है। नेक्स्ट बात करते हैं, you drop the idea of going to school that day and return home.
उस दिन आपको बहाना मिल जाएगा कि आज मैं स्कूल नहीं जा रहा, चलो आज तो कोई बस ही नहीं मिली, छोड़ो आज स्कूल नहीं जा रहे, हम कल जाएंगे, कल बस मिलेगी। तो देखो बहाने बनाने के लिए तो बहुत सारे बहाने मिल जाते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे बहाने नहीं बनाने, आपको स्कूल जाना है, ठीक है। अब बहाना तो नहीं चलेगा भाई, स्कूल तो पहुंचना है। आगे, you think about other possible convenience, आप दो मिनट रुकेंगे, पेशेंस रखते हुए सोचेंगे कि और क्या तरीका है कि मैं जल्दी स्कूल पहुंच जाऊं, ठीक है, जल्दी पहुंचूंगा तो ऐसा कौन सा कन्विंस है जिसकी मैं हेल्प ले सकता हूं। तो आपने यहां पे क्या किया, आपने यहां पे खुद रहते हुए एक एक्शन लिया जिसमें आपने ये सोचा, विचार किया वेरियस, वेरियस कन्विंस के बारे में कि हो सकता है मैं किसी को रोक दूं, हो सकता है मैं किसी से हेल्प ले लूं, हो सकता है मेरे घर पे कोई हो उसको बुला लूं, या कोई दूसरा कन्विंस, ठीक है। तो यहां पे आपने नंबर ऑफ चीजों के बारे में सोचना चालू किया उस समय उस सिचुएशन से निकलने के लिए। पहले में आपने क्या किया, आपने बिना सोचे समझे पैदल चलना चालू कर दिया। तो ये सिर्फ एक साइड का एक्शन बता रहा है, आपने एक डिसीजन लिया और आपने पैदल चलना चालू कर दिया। लेकिन इस केस में ये आप में क्या खूबी दिखा रहा है कि अगर कोई सिचुएशन आपके सामने आती है तो आप उसके वेरियस सॉल्व करने के तरीके ढूंढोगे पहले, फिर उस पर एक्शन लोगे। तो आपने सोचा, देन आपने एक्शन लिया और आपकी चीज हो सकता है फ्यूचर में जो रिजल्ट मिलने वाला है वो बेस्ट मिले। तो ये एक अच्छा पॉइंट था, सी वाला भी। डी और पढ़ लेते हैं। यू वेट पेशेंसली, आप शांति रखते हुए उसी जगह पे खड़े रहोगे, आप पेशेंस रखोगे और खड़े रहोगे और वेट करते रहोगे। You wait patiently for the bus though you are late for the school. चलो मैं लेट हो रहा हूं, कोई बात नहीं, यहाँ खड़े रहो, बस आएगी तो ठीक, जब आएगी तब चढ़ेंगे और फिर स्कूल जाएंगे। तो अब इससे क्या होगा, आपका हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट लेक्चर हो, हो सकता है कोई फाइल आपको जमा करनी हो, हो सकता है आपको किसी एक्शन को करके स्कूल में जाके एक्शन कुछ करना हो, कुछ ऐसे कुछ एक्टिविटी हो जिसके आपके बिना वो काम ना हो पाए। तो यहां पे ये चीज भी गलत है कि पेशेंस रखना है, अच्छी बात है पेशेंस रखना है, बट सिर्फ खड़े नहीं रहना और बस का वेट नहीं करना, आपको डिफरेंट वेज ढूंढने। तो मैं कहूंगा कि इस एक्शन को लेने से पहले आपको ये एक्शन करना चाहिए, आपको पहले ये सोचना चाहिए कि स्कूल पहुंचने का और क्या कन्विंस हो सकता है सो that मैं जल्दी पहुंचूं। इस केस में अच्छी बात है आपने वॉक करना स्टार्ट किया, लेकिन हो सकता है आपका स्कूल दूर हो। अब आपने एक ही कन्विंस सोचा और यहां पे आपने अपना ही पार्ट सोचा, आप एकदम अपने ईगो पे आ गया कि मैं किसी की हेल्प नहीं लूंगा और खुद चलना चालू कर दिया। भाई पेशेंस रखते हुए आपको पॉसिबल कन्विंस के बारे में पहले उस सिचुएशन में रहते हुए सोचना है, फिर एक्शन लेना है, ठीक है, एकदम से एक्शन नहीं लेना, पहले सोचो। तो मेरे हिसाब से answer C is the best option जो मैं मार्क करके आऊंगा। तो यहां पे क्वेश्चन नंबर टू का सी ऑप्शन होना चाहिए। आंसर चेक कर लेते हैं। यस, देखिए कॉपी चेक करने वाला भी जो क्वेश्चंस बना रहे हैं, जो एग्जामिनर क्वेश्चन बना रहे हैं, जो नेशनल टैलेंट आप में ढूंढ रहे हैं, उनको यही सब चाहिए आप लोगों में, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू में C part is the best part, ठीक है, बेस्ट ऑप्शन जो मैं टिक करके आऊंगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। You are in a new place and you want to go shopping. आप किसी नई जगह पे गए जिसको आपको नहीं पता वो जगह, ठीक है, मान लीजिए आपको शॉपिंग करने के लिए जगह पे गए और आपको शॉपिंग करनी है, ठीक है, बट वो आपके लिए एकदम नई प्लेस है। What is the most likely thing that you would do? क्या इसमें से ऐसी चीज है जो आप ध्यान रखोगे और आप करोगे? You totally drop the idea of shopping. पहली चीज क्या कि आप किसी प्लेस पे नए हो, आपको शॉपिंग करनी है, अब क्योंकि आप नए हो, आपको चीज की नॉलेज नहीं है, तो आपने अपना आइडिया ड्रॉप कर दिया। सबसे गलत बात, अगर आपके दिल में कोई चीज करने की एक्टिविटी आती है तो उसको करो, ठीक है, उसके लिए एक स्टेप फॉरवर्ड रखो, आगे बढ़ो, इनिशिएटिव लो। तो यहां पे ये तो गलत नेगेटिव ऑरा मैं बोलूंगा कि आपकी करने की इच्छा है बट कारण आपको मिल गया, रीजन आपको मिल गया और आपने अपनी थिंकिंग, अपनी जो सोच है उस समय जो करना चाहते थे जिस एक्टिविटी को, वो आपने नहीं की। तो कितनी भी प्रॉब्लम्स आपके सामने आए, ठीक है, आपको एक्शन लेना है क्योंकि आप वो चाहते थे करना। तो एक बार एक्शन करो, ठीक है, एक बार करके देखो, मिलेगा, हासिल होगा। तो ये तो एकदम नेगेटिव ऑरा है। चलिए B point, find out the place on your own. आप अपनी खुद की कोई जगह, find out the place on your own, आप खुद आगे जाएंगे और आप जगह को ढूंढेंगे, आप जगह को सर्च करोगे, एक्सप्लोर करोगे, ठीक है, अच्छी चीज है। Find out the place on your own, आप खुद से मेहनत करोगे, ठीक है, और आप उस नई जगह पे शॉपिंग के लिए कोई जगह को सर्च करोगे, अच्छी चीज है, ठीक है। आगे, ask someone who knows the place for directions. आप किसी ऐसे व्यक्ति के पास जाएंगे जिसको वहां के डायरेक्शंस का नोन हो, जिसको उस मार्केट में पहुंचने की नॉलेज हो, उससे वो चीज पूछेंगे और फिर आगे एक्शन लेंगे। नेक्स्ट चीज, ये भी एक अच्छा पॉइंट है। तीसरा, ask someone else to do shopping for you. आप किसी और को बोलोगे कि क्योंकि मैं यहां नया हूं, मुझे शॉपिंग करनी थी, मुझे जाना था, मैं नया हूं तो मैं नहीं जाऊंगा, तू एक काम कर, तू उस जगह को जानता है, तू जा, तू शॉपिंग कर। तो भाई वो बंदा आपके लिए कैसे शॉपिंग करेगा, उसको आपका इंटरेस्ट नहीं पता ना, उसको आपकी चीजें नहीं पता, वो कैसे आपके लिए चीजें पसंद करके ले आएगा। तो यहां पे ये पॉइंट भी गलत है। अब इन दो सिचुएशंस पे अगर मैं आऊं तो इसमें से बेस्ट ऑप्शन क्या है कि find out the place on your own. आप खुद जाओगे, ठीक है, खुद सर्च करोगे, खुद मार्केट की नॉलेज लोगे और आपको फिर जो शॉपिंग करने का मजा आएगा वो एक अलग तरह का, एक अलग लेवल का मजा होगा। तो खुद जब मार्केट को जाके सर्च करना, रिसर्च करना और एक्शन करना, बट यहाँ पे आप एक चीज को समझना कि यहाँ पे हमारा टाइम कंजप्शन कितना होगा। भाई आप किसी नए प्लेस पे गए हो, अब आप सिचुएशन को समझना, आप नए प्लेस पे गए हो और आपको करना क्या था, आपको सिर्फ शॉपिंग ही तो करनी थी। तो क्यों ना मैं यहाँ पे सी पॉइंट को मार्क करूँ, क्योंकि यहाँ पे उस बंदे से पूछना जो उन रस्तों को जानता हो वहाँ से जाने का, तो आपका यहाँ पे समय बचेगा। क्योंकि आप उस जगह पे नए हो तो आपको अपना समय बचाते हुए जो समय बचेगा आपको शॉपिंग पे अगर आप वो समय देते हो तो आपको प्रोडक्ट अच्छे से ढूँढने में, अपना मनपसंद प्रोडक्ट सर्च करके लाने में आपको समय ज्यादा मिल जाएगा। तो मेरे हिसाब से आप यहाँ पे सी को मार्क करिए। द रीजन इज बीइंग कि किसी ऐसे बंदे से डायरेक्शन ही तो पूछना है कि भाई मार्केट में कैसे पहुँचना है। तो मार्केट में अगर मैं समय रहते पहुँच गया, फिर उसके बाद अगर मैंने खुद एक्सप्लोर किया मार्केट, तो मुझे मार्केट की नॉलेज हो जाएगी। तो मैं कहूँगा यहाँ पे C option is the best option, क्योंकि आपको अपना समय भी बचाना है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, you have a new teacher in your school. आपके स्कूल में कोई एकदम नई टीचर आई हैं, ठीक है, आपको पढ़ाने के लिए। यू विल बी इनडिफरेंट। अब आपके सामने चार सिचुएशन दी है, तो आपसे क्या, आप क्या करोगे, ठीक है, आप उन टीचर का कैसे आदर सत्कार, देखो नई टीचर आई हैं तो आपको कॉमन सी बात है उनको इज्जत देनी है, उनको आदर सत्कार करना है, उनको थोड़ा कंफर्टेबल फील कराना है, सो that उनके पास जो नॉलेज है उसको आप गेन कर पाओ। तो सिचुएशन को समझना, आपका स्कूल है, वो टीचर नहीं है उस स्कूल में, ठीक है, you have a new teacher in your school, ठीक है, तो ये बोला है will be indifferent, you will be indifferent. क्या आप उनसे एकदम अलग बिहेव करोगे? तो ये सबसे गलत पॉइंट है कि इनडिफरेंट बिहेव नहीं करना। Welcome will warmly, welcome will warmly मतलब उनका आदर सत्कार करना है। Go and flatter him as he will help out in future. जाओगे उनको मक्खन लगाना चालू कर दोगे, है ना, मैम ऐसा मैम वैसा, पूरा मक्खन लगाते हुए, क्योंकि ये दिमाग में रखते हुए कि ये मैडम कहीं ना कहीं मुझे फ्यूचर में अच्छे मार्क्स देंगी, तो ये गलत पॉइंट है, ठीक है। किसी को अपने रीजन के कारण मक्खन नहीं लगाना, ठीक है, तो ये मक्खन लगाने वाला जो काम है ये गलत काम है, ठीक है। Have problems adjusting as you are still like your old teacher. अब आप उन टीचर को कंफर्टेबल फील नहीं होने देंगे, क्यों? क्योंकि आपको पुरानी टीचर बहुत पसंद थी, ठीक है, तो नई टीचर से आप पढ़ना नहीं चाहेंगे, उनको अनकंफर्टेबल महसूस कराएँगे, तो ये भी गलत पॉइंट है। भाई जो नई टीचर आई है स्कूल में, कहीं ना कहीं हो सकता है उनके पास भी नॉलेज अच्छी हो, वो भी आपको उतना ही अच्छा नॉलेज दे पाए। तो यहाँ पे मैं कहूँगा कि B option is the best option.
You welcome her और him warmly. The reason is being कि आप जब तक टीचर को अच्छा फील नहीं कराएंगे, आपके बारे में अच्छा, आपके स्कूल के बारे में उनको नॉलेज दीजिए, उनको हार्टेडली एंड वार्मली उनका वेलकम करिए, तो उनको अच्छा फीलिंग आएगा। मेरे हिसाब से क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी पार्ट होना चाहिए। यस, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में B option is the best option. चलते हैं फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ। टोटल पंद्रह क्वेश्चन है इस वीडियो में जो आपको डिफरेंट सिचुएशंस के सामने लेकर आ रहे हैं। फिफ्थ क्वेश्चन आपको किस सिचुएशन को दिखा रहा है, देखिएगा। Your friend accidentally spills drink on you in a party. You, अब आपके सामने चार एक्शन है। क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है कि कहीं एक्सीडेंटली, कभी ऐसा होता है कि हम किसी पार्टी में गए, हमारा बहुत अच्छा दोस्त ड्रिंक कर रहा था, मतलब वो कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक पी रहा होगा या कुछ खाना खा रहा होगा, और किसी कारणवश हो सकता है उनकी प्लेट या उनका ग्लास या उनका कॉफी का मग आपके ऊपर गिर गया, ठीक है। उस समय आपका रिएक्शन क्या होगा? अब देखना यहाँ पे सिचुएशन को समझना, एक तो पार्टी का माहौल है, दूसरा आपका फ्रेंड है, ठीक है, तीसरा एक्सीडेंट के कारण कुछ हुआ। एक्सीडेंट मतलब हो सकता है कुछ ऐसा रीजन रहा हो, उन्होंने जबरदस्ती तो आप पे नहीं फेंका होगा, ठीक है, फ्रेंड है क्योंकि आपके। तो वर्ड देखो, सिचुएशंस क्वेश्चन में ही सिचुएशंस दिए हैं। तीन चीजें हैं यहाँ पे, फ्रेंड भी है, एक्सीडेंटली हुआ है, और दूसरा पार्टी चल रही है, तो कई मेहमान भी आए होंगे। आपका एक्शन क्या होगा? स्पॉइल हिज ड्रेस टू। अब क्योंकि उनकी ड्रिंक गिरने के कारण आपकी ड्रेस खराब हुई है, तो आप भी एक कप उठाएं और उनके ऊपर फेंक दें। तो अब यहां पे सोचो कितना नेगेटिव ऑरा आएगा कि किस कोई काम एक्सीडेंटली हुआ है और आपने जानबूझ के किया है, ठीक है। तो यहां पे नेगेटिव आपने जवाब दिया, तो ये गलत है, ऐसा नहीं करना, ठीक है। स्नब हिम, उसको उठा के मार देंगे, ठीक है। अब मारना पीटना तो यहां पे फिर पार्टी का माहौल खराब हो जाएगा, तो स्नब हिम ये गलत है, ठीक है। तो एकदम से एक्शन नहीं लेना, कभी भी फिजिकल एक्शन नहीं लेना अनलेस एंड अनटिल आप जब तक सिचुएशन नहीं समझते, ठीक है। फिजिकल एक्शन तो लेना ही नहीं चाहिए, तो फिजिकल एक्शन नहीं करना, स्नब हिम, एकदम से मार कुटाई पे नहीं आना। तीसरी चीज, say it is okay but let him feel, ठीक है। उसको आप सिंपल तरीके से, सिंपल भाषा में, बड़े नॉर्मल तरीके से ये बोलेंगे, ठीक है यार कोई बात नहीं, लेकिन उसको हल्का सा फील करा दो कि नहीं यार तूने गलत हुआ तुझसे, मेरी ड्रेस गंदी हो गई, ठीक है। और लास्ट पॉइंट हमें क्या दिया, तो लास्ट पॉइंट में हमें उन्हें दिया जस्ट लाफ इट ऑफ, और हंस के बात को टाल दो। अब देखो यहाँ पे ये दोनों पॉइंट अच्छे हैं, लेकिन अब यहाँ पे मुझे इन तीन पॉइंट पे आना पड़ेगा कि जो हमें आ, यहाँ पे सिचुएशन दी है, एक तो दोस्त है पहली बात, दूसरा ये कि काम एक्सीडेंटली हुआ, तीसरी बात ये कि पार्टी का माहौल है। तो पार्टी के माहौल में उसको फील कराना ये उसके लिए नेगेटिव पार्ट भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं आप दोस्ती खो सकते हैं। तो पार्टी के माहौल में उसको फील मत कराइए, ठीक है। तो या तो से इट इज ओके और हंस के बात को टाल दो। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे हंस के बात को टालना is the best option. The reason is being यहाँ पे आप अपनी दोस्ती नहीं खोगे और दूसरा उस दोस्त की पार्टी में आप फुल इज्जत भी आपने कर दी, ठीक है। तो बात को आपने हंस के टाल दिया, आपने जहां पे भी आपका ड्रिंक स्पिल हुआ आपके कपड़ों पे, जाके उसको वॉशरूम में धो लो। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर डी होना चाहिए। चेक कर लेते हैं, यस देखिएगा हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर क्या है, डी है। तो इस प्रकार से पांच क्वेश्चन हम कर चुके हैं, पंद्रह क्वेश्चन मैंने आपसे वादा किए हैं। छठा क्वेश्चन देखिएगा, सिक्स क्वेश्चन कह रहा है you are returning from your school to your home, आप अपने स्कूल से अपने घर की तरफ लौट रहे हैं। On the way you find a sealed envelope in a street fully addressed with unused stamps on it, you would. अब देखो क्या बोल रहा है सवाल, और जो इंपॉर्टेंट सिचुएशंस दी हैं उनको मार्क कर लेना। देखो क्या दिया है, आप एक तो वापस जा रहे हैं, रिटर्निंग कहां से, स्कूल से घर को जा रहे हैं, दैट मींस आपने अपने स्कूल का काम कर लिया, अब आप जा रहे हैं घर, तो आप हो गए हैं फ्री। तो एक सिचुएशन यहां बनती है। दूसरी चीज, on the way you find a sealed envelope, बीच रास्ते में आपने एक ऐसा एनवेलप पाया जिसके ऊपर सील लगी हुई है, इन अ स्ट्रीट, ठीक है, तो आपने रास्ते में पाया, तो फुली एड्रेस्ड, जिसके ऊपर, जिस एनवेलप के ऊपर पूरा पता लिखना, लिखा हुआ है कि वो कहाँ हमें भेजना था, ठीक है, मतलब जिसका भी गिरा होगा वो एनवेलप, उसने पूरा एनवेलप के ऊपर एड्रेस डाला हुआ था। With unused stamps, unused stamps का मतलब ऐसे नए नवेले स्टैम्प्स। स्टैम्प्स देखो सबसे पहले तो ये वाली रिएक्शन समझना, यहाँ पे बात हो रही है कंट्री की। कंट्री अपने स्टैम्प्स रिलीज करती है ये बताने के लिए कि कहाँ के स्टैम्प्स हैं, किसी की इज्जत उसके ऊपर जुड़ी हुई, मतलब कहीं ना कहीं ये, ये एक तरह का आप मान लीजिए करेंसी का रूप होता है। स्टैम्प्स जो होते हैं ये आपके इंडिया की या मैं कहूँगा किसी कंट्री की करेंसी होती है, ठीक है। तो स्टैम्प्स की इज्जत करनी है, तो यहाँ पे इन चीजों को भी ध्यान में रखना है। छोटी-छोटी बातें हैं, हर चीज को ध्यान में रखना है। और अनयूज्ड का मतलब ये कि उस एनवेलप के ऊपर जो स्टैम्प्स चिपके हुए थे उसके ऊपर किसी तरह का सील नहीं था। दैट मीन्स वो जो एनवेलप था वो एकदम अभी पोस्ट होने के लिए जाने वाला था, उसके ऊपर पोस्ट नहीं हुआ, वो जिस एड्रेस पे जाना था वहां पे पोस्ट नहीं हुआ। तो हो सकता है ये कोई ऐसा लेटर हो, कोई ऐसा एनवेलप हो जो किसी को कहीं भेजना था बट वो पोस्ट नहीं कर पाया, रास्ते में गिर गया हो। तो अनयूज्ड स्टैम्प्स, ठीक है, ऑन इट, You would, आप क्या करोगे? अब यहाँ पे पहला reaction, leave it there as it was and just walk away. और जहाँ पे वो पड़ा है पड़े रहने दो, छोड़ के उसको आप चलते बने। तो ये चीज गलत है, ठीक है। किसी की चीज गिरी है, अगर रास्ते में मिली है तो आप उसको वहीं मत पड़े रहने दो, क्योंकि हो सकता है उसके ऊपर से कोई गाड़ी चली जाए या वो फट जाए या कोई जानवर उसको फाड़ दे। तो इस चीज को leave it there as it was and just walk away, ये गलत सिचुएशन है, नेगेटिव ऑरा आप में दिखा रहा है। आगे, remove the stamps and destroy the envelope. आप क्योंकि एनवेलप्स अनयूज्ड हैं तो आप उस लिफाफे में से स्टैम्प्स को निकाल लेंगे और बाकी लिफाफे को आप डिस्ट्रॉय कर देंगे। तो ये गलत है, क्योंकि वो किसी का इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हो सकता था और आपने कहीं ना कहीं चोरी कर ली है करेंसी की, ठीक है। तो स्टैम्प्स जो हैं ये किसी भी कंट्री की करेंसी होती है, ठीक है, तो ये चोरी हो जाएगी। Remove the stamps and destroy the envelope, ठीक है। Open the envelope, find out who has dropped it by mistake and send it to him if possible. अब यहाँ पे एक चीज अच्छी बोली इन्होंने, बोला कि आप एनवेलप को खोल के देखेंगे, उसमें से सारे डॉक्यूमेंट्स को बाहर निकालेंगे और आप उस पे उसका एड्रेस ढूंढेंगे जिस बंदे से वो गलती से गिर गया, और फिर एड्रेस देखने के बाद आप उसको वापस करने जाएँगे। तो ये एक सिचुएशन ठीक है, ठीक है, लेकिन जो दी हुई सिचुएशन है वो ये है कि सील्ड है, एनवेलप ऑलरेडी सील्ड था, मतलब कहीं ना कहीं वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होगा। आप किसी की डॉक्यूमेंट्स को देख नहीं सकते। ये बचपन में हमें चीजें सिखाई गई है कि किसी के पर्सनल डॉक्यूमेंट्स को कभी मत देखो, अगर वो उसका पर्सनल अनलेस एंड अनटिल वो आपको ना दिखाए। तो वो सील्ड एनवेलप था, एनवेलप को सील रहने दीजिए। तो मैं कहूंगा यहाँ पे अनलेस एंड अनटिल जब तक जरूरत ना पड़े एनवेलप को खोल के ना देखो, सील्ड था सील्ड ही रहने दो। और उसके ऊपर क्लियरली क्वेश्चन में बोला है फुली एड्रेस्ड, एड्रेस तो ऑलरेडी लिखा हुआ था ना उसके ऊपर, तो आपको खोल के देखने की क्या जरूरत पड़ गई। तो जब एड्रेस लिखा रहता है भेजना कहाँ है, तो भेजने वाले का नाम भी नीचे लिखा होता है, टू एंड फ्रॉम, इसलिए एनवेलप पे होता है, क्लियरली लिखा है फुली एड्रेस्ड। तो जब लिफाफे के बाहर ही सब था डिटेल अवेलेबल, तो उसको खोल के देखने की जरूरत नहीं थी। तो ये चीज भी गलत है। Post it at the nearest letter box. अब आप क्या करो, क्योंकि आप स्कूल से निकले हो, आप घर जा रहे हो, तो जो भी पास में लेटर बॉक्स है वहाँ पे जाके उसको पोस्ट कर दो, उसको डाल दो वहाँ पे, वो जिसके पास भी जाना होगा वो चला जाएगा, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपने एक तो किसी की हेल्प कर दी, दूसरा जहाँ डॉक्यूमेंट जाना चाहिए था वहाँ वो चीज पहुँच जाएगी, तीसरा आपने किसी चीज की चोरी नहीं की। तो ये सारी चीजें आपने ना करते हुए मैं बोलूंगा D option is the best option कि आपका किसी का गिरी हुई चीज आपको एनवेलप मिला, आपने उस एनवेलप को उठाया और जाके पोस्ट कर दिया। क्लियर है? तो सिचुएशन को समझो, जो ऑप्शंस दिए उनको ढंग से पढ़ो, उनका फ्यूचर एस्पेक्ट सोचो कि आप कुछ अगर करेंगे तो उसका फ्यूचर रिजल्ट क्या होने वाला है। तो रिजल्ट ध्यान में दिमाग में याद रखते हुए फिर एक्शन लो, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स का डी क्वेश्चन मेरा जवाब है, इसको हम चेक कर लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का D option, yes, green tick आ गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ देखिएगा, सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है। सेवेंथ क्वेश्चन में कह रहा है यू आर प्लेइंग फुटबॉल, आप फुटबॉल खेल रहे हो एक पार्क में, when you kick the ball, आपने बॉल को किक मारी, it strikes and breaks the window pane of a nearby house. सामने जो घर था आपने किक मारी, उस घर में बॉल लगी, उनकी खिड़की का ग्लास टूट गया, ठीक है। और ये हुआ होगा आपके बचपन में, ठीक है। सब लोग जो क्रिकेट खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, एक स्पोर्ट्स पर्सन जो बचपन से बच्चे होते हैं वो जब मोहल्ले में गिल्ली डंडा या इस तरीके की गेम्स खेलते हैं तो कॉमन सी बात है वो अगल बगल की चीज़ों को नुकसान पहुंचाते हैं। अब इस समय आप लोगों ने क्या एक्शन लेना चाहिए था और ये आपको पता है क्या करना चाहिए था, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या दिया है उसको पढ़ लेते हैं। Demand your ball back from the house owner, आप सीधा अकड़ के हाउस ऑनर से बोलोगे भैया मेरी बॉल आपके घर में चली गई दे दो। अब आपने यहाँ पे उसका नुकसान भी तो किया है, तो आप डिमांड नहीं कर सकते अपनी बॉल, तो गलत है। पहली बात अकड़ नहीं दिखानी, डिमांड नहीं करनी, ठीक है। बॉल मांगनी नहीं है किसी से, डिमांड, यहाँ पे शब्द डिमांड यूज हुआ है तो मतलब यहाँ पे कहीं ना कहीं ईगो पे बात आ रही है, ठीक है, तो डिमांड नहीं करनी, गलत। Say it was no fault of yours, आप क्या बोलोगे ये गलती मेरी नहीं थी और गलती किसी अपने दोस्त पे डाल दोगे या किसी और पे डाल दोगे। अब गलती की कि इसने, आपने की है, गेम खेलते हुए की है, तो एक्शन क्या दिया है, मतलब सिचुएशन क्या दी है, एक तो आप खेल रहे हो, दूसरा फुटबॉल खेल रहे हो, आप पार्क में खेल रहे हो, ठीक है। आपने किक मारी, व्हेन यू किक, किक किसने मारी है, आप ही ने किक मारी है, तो आप बात किसी और पे नहीं डाल सकते, ये गलत है, ठीक है। Steal the ball from their house, आप उनके घर में छुप छुपके से जाओगे और अपनी बॉल उठा के ले आओगे, तो स्टील करना मतलब चोरी करना। अब देखो किसी के घर में बॉल गई है, आपने उसका नुकसान किया है, तो अब आप उसके घर में जाके चोरी करने वाला एक्शन नहीं कर सकते। आप उनके घर में जाके अपनी बॉल को चुरा के नहीं ला सकते। यहाँ पे ये होगा कि आपने छुप के कोई काम किया और आप वहां से सिचुएशन से भाग गए। तो कभी भी कोई गलत काम करो तो सिचुएशन से भागना नहीं है, ठीक है। Apologize to the house owner and contribute to replace the glass. अब ये वाला पॉइंट बहुत बेस्ट पॉइंट लगा मुझे। यहां पे ये बोल रहा है कि आप हाउस ऑनर के पास जाइए, अपनी गलती को मानिए, उसको सॉरी बोलिए। तो अपोलोजाइज का मतलब है कि अपनी गलती को मानना और फिर से ये गलती ना दोहराना, उनसे वादा करना। तो आप अपनी गलती को मानो, उनसे सॉरी बोलो, ठीक है, अपनी बॉल उनसे लीजिए प्यार से। दूसरा, जो आपने उनका नुकसान किया है उसमें कंट्रीब्यूट करिए। कंट्रीब्यूट करना मतलब आप क्योंकि गेम खेल रहे थे तो आप पूरी टीम से बोलिए कि भैया सब लोग प्ले कर रहे थे, सब लोग खेल रहे थे, तो सब लोग छोटा-छोटा अमाउंट इकट्ठा करके उनके ग्लास को दोबारा हम ठीक कर देते हैं। तो इस प्रकार से मैं कहूंगा contribute to replace the glass. हो सकता है आपकी इस एक्शन करने के बाद हाउस ऑनर खुद ही बोल दे कि कोई बात नहीं बेटा, आप लोग जाइए खेलिए, मैं ग्लास खुद ही चेंज करा लूंगा, ठीक है, तो आपको फायदा मिल सकता है यहाँ पर। तो ये सारी चीजें गलत है मेरी नजर में। तो मेरे नजर में यहाँ पे डी जो है ये सही जवाब है। हम बोर्ड कर लेते हैं क्लियर और चेक करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का क्या डी आंसर आ रहा है। यस, हमारा आंसर फाइनली डी आ गया। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का आंसर है डी। तो यहां तक आप लोग सात क्वेश्चन कर चुके हैं, वीडियो के साथ बने रहिए। बहुत अच्छे सवाल आपके पास आ रहे हैं Situation Reaction Test से रिलेटेड। तो सिचुएशन को समझना है, आंसर देना है। एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। Your classmate who is usually very smart and happy all the time. अब देखो यहाँ पे क्या-क्या बातें हो रही हैं, उन सब चीजों को अंडरलाइन करते हुए चलना। Your classmate, एक तो आपका क्लासमेट है, ठीक है, मतलब आपके साथ क्लास में पढ़ने वाला कोई स्टूडेंट है, ठीक है, who is usually very smart, जो कि दिखने में भी और वैसे भी दिमाग वाइज बात की जाए तो बहुत स्मार्ट आदमी है, ठीक है, एंड हैप्पी, और वो खुश रहता है, हमेशा हमेशा खुश रहता है। Looks very down and upset. अब आज वो जब स्कूल आया तो वो थोड़ा सा लुक्स डाउन, वो थोड़ा सा आ, मतलब ऐसा दिख रहा था जैसे वो उदास हो, ठीक है, अपसेट है। तो तुम क्या उस केस में करोगे? तो यहां पे तुम्हें चार सिचुएशन दी हैं। एक तो तुम्हारा क्लासमेट, दूसरा ऑलरेडी स्मार्ट था, ऑलरेडी खुश रहता था, आज वो जो है वो उदास है, तो तुम उस केस में क्या करोगे? Carry on with your work, क्या आप अपने काम से काम रखोगे, ठीक है, और उसको जैसा है वैसा रहने दोगे? बहुत गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो अपने काम से काम नहीं रखना, ठीक है। अगर आज वो उदास है तो सेकंड चीज यहां पे क्या दी है, your you you tell one of your friend to go and talk to him. तुम अपने एक दोस्त से बोलोगे कि भाई वो क्लासमेट आज ऐसा ऐसा उदास है, तू उसके पास जा, रीजन पूछ कि वो क्यों बात नहीं कर रहा, तू जाके उससे बात कर। तो यहां पे ये एक अच्छी चीज है कि तुमने किसी को बोला, लेकिन मैंने क्या सिखाया था कि तुम्हें सिचुएशन में खुद को रखना है, तुम क्या पॉजिटिव कर सकते हो। तो तुमने क्या पॉजिटिव किया, तुमने अपने दोस्त से बोला कि तू जाके उससे बात कर, ठीक है। Go up to him her and ask the reason, आप खुद उसके पास जाओगे, उससे रीजन पूछोगे, उससे बात करोगे, अच्छी चीज है ये भी चीज। Wait for him her to come up and tell you the reason, आप इंतजार करोगे कि वो तुम्हारे पास खुद आए चल के और अपना रीजन बताए, तो ये गलत है, वेट नहीं करना। मैंने ये चीज पहले क्वेश्चन में भी सिखाई कि किसी चीज के लिए वेट नहीं करना, आपको उस समय सिचुएशन में खुद रहते हुए खुद क्या आप कर सकते हो उसको मानते हुए जवाब देना है। तो यहां पे मैं कहूंगा C option is the best option. Question number eight का आंसर सी होना चाहिए। यस, क्वेश्चन नंबर एट का आंसर क्या है, सी है। तो इस प्रकार से हमने आठ क्वेश्चन कर लिए हैं। नाइन्थ क्वेश्चन देखिएगा, नाइन्थ क्वेश्चन में क्या है, यहां पे कह रहा है you are passing by the side of a river, आप एक रिवर के पास से गुजर रहे हैं।
बात को समझना। अब क्या दिया पहले स्टेटमेंट में, पासिंग वर्ड बोला, ठीक है। दूसरा, आप रिवर के पास से गुजर रहे हो, ठीक है, एंड you know swimming, और तुम्हें स्विमिंग आती है। तो तीन चीजें दे दी, तुम एक रिवर के पास से गुजर रहे हो, तुम्हें स्विमिंग आती है, ठीक है। Suddenly you hear the cry of a drowning child. Drowning का मतलब यहां पर है डूबता हुआ बच्चा, तुम लोग देखते हो, उसकी आवाज तुम्हारे कानों तक आती है कि कोई हेल्प के लिए चिल्ला रहा है, रो रहा है और वो डूब रहा है पानी में। तो उस समय तुम क्या एक्शन लोगे, ठीक है। अब यहां पे पढ़ते हैं, look for professional drivers to save him. क्या तुम आसपास ढूंढोगे कि कोई प्रोफेशनल ड्राइवर मिल जाए, डाइवर मिल जाए जो कि प्रोफेशनली इतना स्ट्रांग हो, तो तुम उसको क्या ढूंढने जाओगे कि वो आए, वो तालाब में खुद, खुद मतलब छलांग लगाए और बच्चे को बचा के लेकर आए, ठीक है। एक चीज ये, ये चीज हो सकती है, लेकिन यहां पे बोला है कि तुम्हें स्विमिंग आती है, ठीक है। आगे देखना, dive into the river to save him, आप खुद रिवर में छलांग लगा देंगे और उस बच्चे को बचा के लेकर आएंगे। दूसरा पॉइंट भी अच्छा पॉइंट है। Raise an alarm to call some other person for help, क्या आप आवाज तेज करेंगे, बहुत तेज तेज से चिल्लाना, शाउट करना चालू कर देंगे कि भैया कोई इंसान आए और उसकी हेल्प करे? तो ठीक है भाई, ये तो एकदम गलत है, क्योंकि तुम किसी और से क्यों हेल्प मांग रहे हो कि कोई आए वो हेल्प करे, ठीक है, तुम क्यों नहीं खुद हेल्प कर सकते। Try to find the child's parents, क्या आप आसपास लोगों से पूछने के लिए भागोगे कि वो जो बच्चा डूब रहा है उसके पेरेंट्स कौन है? तो ये गलत है। उस समय उनके पेरेंट्स अहमियत नहीं रखते। बच्चा डूब रहा है, सिचुएशन क्या है कि बच्चा डूब रहा है, ठीक है, तो समय ज्यादा नहीं है उसके पास। तो उस समय तुम अगर किसी को ढूंढने जाओगे, किसी प्रोफेशनल को, और अगर तुम्हें स्विमिंग आती है तो मैं कह रहा हूं कि खुद ही क्यों ना चले जाओ, क्योंकि तुम भी तो प्रोफेशनली कहलाओगे उस समय। तुम्हें डाइविंग आती तो है, तुम्हें स्विमिंग आती तो है, तो खुद क्यों ना चांस लो। अगर तुम्हें कहीं पे दिख रहा है ऐसी चीज तो उस सिचुएशन में खुद जाइए। मैं कहूंगा यहाँ पे बी जवाब होना चाहिए, बी, यस। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का आंसर है बी। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में बी जवाब हमारा आ गया। टेंथ क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, वाइल फायरिंग क्रैकर्स, ठीक है, अब हम लोग बम पटाखे दिवाली के समय जलाते हैं, तो फायरिंग करते समय मतलब बम पटाखे जलाते समय एक कोई बच्चा है आपके आसपास जो बम पटाखे जला रहा था, गेट सीवियर बर्न, उसको एकदम से कहीं पे बर्निंग का एक्शन हो जाता है, सीवियर बर्न हो जाता है। ऑन द हैंड, हाथ उसका जल जाता है, मतलब रस्सी बम फोड़ रहा है या रॉकेट जला रहा है और वो पटाखा कहीं गलती से फूट गया, तो वहां पे उस कारण उसके हाथ में सीवियर बर्न होता है। उस मोमेंट पे आप क्या करोगे, व्हाट वुड यू डू? तो यहां पे जैसे ही आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा तो आपके सामने एक पिक्चर आई होगी, कौन सी, चाची 420।
अगर आपने ये मूवी नहीं देखी है तो इस मूवी को वॉच करो। चाची 420 में सबसे पहला एक्शन क्या लिया गया था, तो इस मूवी को अगर नहीं देखा, मूवी देखी, अच्छी मूवी है, मैं किसी मूवी का प्रमोशन नहीं कर रहा, बट इस प्रकार के क्वेश्चन हमें बचपन में स्कूल में भी रेडी किया जाता है कि एकदम से कहीं पे कुछ एक्सीडेंट हो जाए तो आपको क्या एक्शन लेना है, ठीक है। तो कोई बच्चा डूब रहा है, उस समय अगर वो बच के बाहर निकल आता है तो उस समय उसके साथ क्या करना है, ठीक है। किसी को एकदम से आग लगती है तो उस समय आपको क्या एक्शन लेना है, ये सारी चीजें आपको बचपन में स्कूल में भी सिखाई जाती हैं और कई बार मूवीज में भी दिखाई गई हैं। तो यहाँ पे अब हम रीड करते हैं, देखो क्या बोला है, dip the child's hand in a cold water, बच्चे का हाथ उठाओगे और ठंडे पानी में डिप कर दोगे, till there is no more burning sensation, जब तक बच्चे को अब जला हुआ महसूस नहीं होता तब तक हाथ उसका डिप करके रखोगे ठंडे पानी में। अब देखो यहाँ पे आपसे पूछा गया था आप क्या करोगे, तो पहला एक्शन आपने खुद लिया, अच्छी बात है। दूसरी चीज, wash the hands with Dettol, आप बच्चे का हाथ एकदम डिटोल से वॉश करा दोगे। तो आप देखो डिटोल से वॉश कराना बच्चे को सेंसेशन और होगा, बच्चा और तकलीफ में आ जाएगा क्योंकि वो छोटा चाइल्ड है। चाइल्ड बोला यहाँ पे शब्दों का यूज क्या किया है, चाइल्ड है मतलब आपसे छोटा है वो एज में, तो उसको डेटोल यूज करना कहीं ना कहीं एंटीसेप्टिक नहीं है। बर्निंग के ऊपर डेटोल एकदम से यूज नहीं किया जाता, ये डेटोल की बॉटल पे भी लिखा होता है। Send someone to call the doctor, अब उसको बर्निंग हुई है, उसका हाथ जल रहा है और तुम किसी को भेजोगे कि जाओ डॉक्टर बुला के लेकर आओ, एकदम गलत है। Apply some ointment on the affected area, आप जहां पे बर्निंग हुई है वहां पे ऑइंटमेंट लगा दोगे। तो डॉक्टर्स मना करते हैं कि जब भी किसी को आग लगे तो एकदम से ऑइंटमेंट अप्लाई नहीं करना, सबसे पहले उसका हाथ या जहां पे वो जला है उसको ठंडे पानी में डिप कर दीजिए। इसलिए चाची 420 में भी दिखाया गया था कि एक बच्ची से गलती से फायर क्रैकिंग करते समय आग लग जाती है, उस बच्ची को उसके पिताजी उठा के स्विमिंग पूल में डाल देते हैं। तो ये एक अच्छा उस समय का एक अच्छा, अ, लाफिंग सिनेरियो बना था, बहुत अच्छा, और वहां पे एक सीख भी मिली थी। तो मूवी से ही आप सीख लीजिए कि dip the child's hand in a cold water, ठीक है। किसी और से हेल्प मत मांगिए, डिटोल में हाथ मत डालिए, अफेक्टेड एरिया पे ऑइंटमेंट मत लगाइए। तो छोटा सा आपका नॉलेज और साथ में आपका एक्शन, आपने उस नॉलेज को कितनी जल्दी गेन किया। तो यहाँ पे ये चीजें क्वेश्चन नंबर टेंथ में मैं कहूँगा answer A is the best option. Yes, question number tenth का देखिए ग्रीन टिक आया है ए पे। तो यहाँ पे अब मूव करते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, While you board a train at a station, अब आपने किसी स्टेशन से ट्रेन बोर्ड की, मतलब आप किसी स्टेशन से ट्रेन पे बैठे हैं, तो boarding a train at a station, और आप खुद बैठे हैं उस ट्रेन के अंदर। You find a suitcase beneath your seat, आपने देखा कि आप ट्रेन में बैठे हुए हैं और आपकी सीट के नीचे एक सूटकेस रखा हुआ है। तो सूटकेस है जो कि आपकी सीट के नीचे है, योर सीट, और वो आपका नहीं है, ठीक है। यू फाइंड, आपने ये चीज देखी कि कोई सूटकेस रखा है जो किसी का नहीं है, वो आपकी सीट के नीचे है, तो आपका एक्शन क्या होगा? पहली चीज, report the matter to the police. आप क्या उस समय आरपीएफ को बुलाएंगे और उसको मैटर बताएंगे कि भैया ये जो अटैची पड़ी है ये गलत तरीके से किसी ने नीचे रखी हुई है, आप इसकी नोटिस मतलब इसका एफआईआर दर्ज करिए। तो report the matter to the police अच्छी चीज है, पुलिस को बताना चाहिए, ठीक है। Open up the suitcase to look through its content. आप सूटकेस खोल के देखेंगे कि इसमें क्या सामान रखा हुआ है, एकदम गलत। कैसे भी इधर उधर की चीजें जो भी आपको पड़ी हुई मिलती हैं, जैसे टॉयज हो गए, डब्बे हो गए, सूटकेस हो गए, इनमें बम कंटेंट हो सकता है, तो इस तरह की चीज़ों को खोल के ना देखा जाए। ये चीज़ें आपको बचपन में सिखाई गई हैं और रेलवे हमेशा ये चीज़ बोलता है कि किसी भी पब्लिक प्लेस में अगर आप जाएं तो गवर्नमेंट पुलिस भी ये चीज़ बोलती है, किसी भी पब्लिक प्लेस में कोई भी चीज़ अगर आपको पड़ी हुई मिली, चाहे वो बॉक्स हो, आ, कोई सॉफ्ट टॉय हो या कोई लगेज हो, आपको उसको खोल के नहीं देखना, ठीक है। Try to find out the address of the owner from the papers etcetera in the suitcase. इसका मतलब अगेन आपने सूटकेस खोल के उसमें आपने पेपर ढूंढे, आप एड्रेस निकालोगे और उस तक वो लगेज पहुंचाओगे, गलत है, सूटकेस खोलना ही नहीं है। आगे, finding no one to claim it, take it into your own possession. अब आपने एक दो से पूछा कि भैया आपका आपका, सबने मना कर दिया, आपने बोला ये मेरा ही है, लेके आप घर चले गए, ये गलत है, उसमें कुछ गलत चीजें भी हो सकती हैं, ठीक है। तो ये चीजें हमें मना की जाती हैं। सबसे अच्छी चीज है report the matter to the police. आप पुलिस को बताइए, हो सकता है उसमें बम रखा हो, हो सकता है उसमें कोई गलत चीजें रखी हो जो कि नेचर को या एनवायरनमेंट को या पब्लिक को हार्म कर सकती हैं। तो आप इस तरीके से अगर कभी सूटकेस पाते हैं तो मैटर को पुलिस को रिपोर्ट करना चाहिए। तो ये आपकी जनरल नॉलेज है, ठीक है। एक्शन आपको क्या लेना है ये आपको पता है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ का ए जवाब मेरी तरफ से होना चाहिए। यस, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ में ए आंसर है। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ क्या कह रहा है, you are walking down the street, आप एक स्ट्रीट से जा रहे हैं and suddenly you see 200 rupee note. आप रोड पे पड़ा हुआ देखते हैं कि 200 का एक नोट रोड पे पड़ा हुआ है ऑन द पेमेंट, ठीक है। What action would you take, आप क्या करेंगे अगर आपको करेंसी, एक तो इंडियन करेंसी पहली बात, दूसरा वो रोड पे पड़ी हुई मिली, दूसरा वो जो अमाउंट है वो बड़ा है, ठीक है, तो 200 रुपीज है। अब आपका क्या एक्शन होगा? पॉकेट इट योरसेल्फ, आप उठा के उसको अपनी जेब में रख लेंगे, एकदम गलत। किसी का पैसा है अपनी जेब में नहीं डालना, हो सकता है किसी जरूरतमंद का पैसा हो, आप उसको रख लें, गलत बात है, ठीक है। Leave it where it is, वहीं छोड़ दें, तो अगर आप छोड़ देंगे तो हो सकता है कोई दूसरा उठा ले, तो ये भी नहीं करना।
Give it to a beggar, आप किसी गरीब को क्या वो दे दो, तो ये एक पॉइंट हो सकता है कि आपको अगर कभी पड़ा हुआ मिल जाए जो नीडी है उसको दे दो, ठीक है। Deposit it in the nearest police station. अब बात को समझना, मैं बोलूँगा यहाँ पे इसका जवाब डी होना चाहिए। द रीजन इज बीइंग, हो सकता है आपको जो पेमेंट पड़ी मिली है वो ऑलरेडी किसी गरीब व्यक्ति की हो, ठीक है, और पुलिस जो है वो हमारे देश की एक सबसे अच्छी संस्था है जो कि लोगों के हेल्प के लिए बनाई गई है। तो कभी भी किसी को अगर कोई दुख दर्द या कोई चीज घूम जाती है तो वो अपनी रिपोर्ट लिखाने पुलिस थाने आता है। अगर आपको कोई चीज कहीं पड़ी हुई मिले या आप किसी तकलीफ में हो तो आप भी पुलिस के पास जाते हैं। तो मैं ऐसा बोलूंगा कि जो अमाउंट आपको रोड पे पड़ा मिला है उसको जाके पुलिस स्टेशन में जमा करा दीजिए। अगर कोई नीडी व्यक्ति वहां पे जाता है और वो रिपोर्ट लिखवाता है तो पुलिस उसकी हेल्प करेगी। तो यहाँ पे मैं बोलूंगा कि चीजों का ध्यान रखते हुए, अपने नेचर का, अपने एनवायरनमेंट का, अपने गवर्नमेंट का ध्यान रखते हुए आपको एक्शन लेना है। तो ऑलरेडी लोगों की हेल्प करने के लिए पुलिस स्टेशन बना हुआ है। अगर आपको कभी ऐसी चीज हो तो उस अमाउंट को उठाइए, पुलिस थाने जाके जमा करा दीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में D option is the best option जो मैं मार्क करवाऊंगा। देखिएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में डी, और यही आप में भी चेक किया जाता है। ऐसे ही वो लोग जानना चाहते हैं कि आप क्या एक्शन लोगे एज अ बेस्ट इंडियन या best person of a country. अगर आप किसी देश के व्यक्ति हैं तो उस देश के बारे में आपका विचार कैसा है, तो यहां पे कहीं ना कहीं आपके विचार भी व्यक्त होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में डी ऑप्शन बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे मूव करते हैं। If wrongly accused of something you would, अच्छा अब if wrongly accused of something का मतलब है, एक्यूज्ड का मतलब है कि आपके ऊपर किसी चीज का गलत इल्जाम लगा दिया जाता है। मान लो किसी ने आप पे कोई इल्जाम लगा दिया कि आपने चोरी की है, ठीक है, या आपने ये कुछ एक्सीडेंट किया है, जानबूझ के आपके ऊपर चीजों का इल्जाम लगाया जाता है जो आपने नहीं किया, आपको जानबूझ के एक्यूज्ड बनाया जाता है। तो ये है एक्यूज्ड का मतलब इल्जाम लगाना। और रॉन्गली शब्द क्या बोला, रॉन्गली मतलब गलत इल्जाम लगाया जाता है, तो आप क्या करोगे? तो ये चार ऑप्शन रीड करते हैं क्या दिया है। ट्राई टू कन्विंस अदर्स, हम दूसरों को कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। इल्जाम लगाया है तो कॉमन सी बात है चार के सामने आप पे इल्जाम लगाया होगा, आप दूसरों को कन्विंस करने की कोशिश करेंगे but without any hope of doing so. But कहीं ना कहीं आपके दिल में नेगेटिव ख्याल होगा कि मैं कितनी भी कोशिश कर लूं ये लोग मेरी बात नहीं मानेंगे। तो कभी भी अगर आप कोई एक्शन करो तो नेगेटिव माइंड से मत करो, ठीक है, या तो मत करो, कन्विंस करने की कोशिश मत करो, या अगर कन्विंस करने की कोशिश करो तो पॉजिटिव माइंड से करो, ठीक है।
नेक्स्ट किया जाए दिया है try your best to convince. आप अपनी पूरा जोर लगा देंगे सामने वाले को कन्विंस करने के लिए others and hope that you succeed. यहां पे देखो पॉजिटिव बात आ रही है, ठीक है, ये मानते हुए कि यस मैं जितनी कोशिश कर रहा हूं ये कहीं ना कहीं सक्सेस दे दे मुझे, सामने वाला मान ले कि मैं गलत नहीं हूं, तो सामने वाले को अपनी बात समझाने की कोशिश करो और आप इस तरीके से समझाओ, ये सोचते हुए समझाओ कि आप सही चीज समझा रहे हो, आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलने वाला है। तो hope that you succeed, not even try as it would be of no use. आप कोशिश ही नहीं करोगे तो कोशिश ही नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं दिल में मलाल रहेगा, ठीक है, कि यार आप कोशिश करते हो सकता है सामने वाला मान जाता। Be able to convince others of your in innocence easily, be able to convince. अब कई लोग ऐसी हरकत करते हैं, ठीक है, वो लोग गलत काम भी करते हैं, ठीक है, और ये जानते हुए कि यार मेरे में दूसरों को मनाने की पावर है, मैं दूसरे को मक्खन लगा के अपनी बात मनवा लूंगा, ठीक है, तो अगर ये सोच के आपके ऊपर रॉन्गली एक्यूज किया गया और आपके मन में आपको ये चीज पता है कि यार अगर मैं रोतला सा मुंह बना दूंगा, है ना, मैं कैसे भी तो इनोसेंस हो जाऊंगा, बहुत प्यार से बात करूंगा तो सामने वाला मेरी बात मान जाएगा, अगर आपके दिमाग में ऐसा ख्याल है तो ये गलत ख्याल है, ठीक है। वैसे तो आप रॉन्गली एक्यूज्ड हुए हो, लेकिन ये ख्याल दिमाग में नहीं रखना कि मेरे पास इनोसेंस नेचर है इसलिए सामने वाला मेरी बात मान जाएगा। मैं बोलूंगा यहां पे जो बेस्ट जवाब है वो है B option. The reason is being कि सामने वाले को कन्विंस करो ये मानते हुए कि यस आप सक्सीड कर जाओगे। तो यहां पे आपका पॉजिटिव नेचर है, पॉजिटिव ऑरा है, आप दूसरे को कन्विंस करने की पावर रखते हो। तो ये चीज जो है बी ऑप्शन, क्वेश्चन नंबर थर्टींथ में मैं कहूंगा B is the best option. देखिएगा क्वेश्चन नंबर थर्टींथ में बी ऑप्शन, ठीक है। मूव करते हैं लास्ट दो क्वेश्चंस जो आपके सामने आ रहे हैं, इस पे अपनी नजर बनाइए, कमेंट बॉक्स में जवाब दीजिए जल्दी से। ये दो क्वेश्चंस का क्या है, you are anxiously waiting for someone at home. आप anxiously waiting for someone at home, आप किसी का बहुत दिल से इंतजार कर रहे हो कि अभी आपका कोई मेहमान आने वाला है और आपको उसको कई सालों से मिलना था, तो आप बड़े एंशियस हो, ठीक है, ये जानने के लिए कि यार वो आने वाला है, मैं उससे मिलूंगा। उस समय आपका दिमाग, मतलब उस समय क्या स्थिति बनती है आपके सामने, उस समय की नेचर जानने के लिए देखते हैं। Don't give it at a thought, don't give it at a thought, ठीक है, ये बोल रहा है you don't give it at a thought. अगर आपको किसी से मिलने की बहुत पुरानी इच्छा थी, एंशियस थे, और वो अगर आपके घर आने वाला है, तो पहला पॉइंट यहां पे लिखा है कि आप उसके बारे में कुछ सोचोगे ही नहीं, ठीक है, आ रहा है मिल लेंगे आ जाए, तो ये गलत है, ठीक है।
Don't give it a thought. भाई आपके दिमाग में कहीं ना कहीं तो वो आएगा ही ना कि यार वो आने वाले हैं, हम इतने सालों से मिलना चाह रहे थे, आज वो आ रहे हैं, या मैं उनसे गले मिलूंगा, ठीक है। तो उस समय आप क्या एक्शन लेने वाले हैं, तो ये पहला पॉइंट तो गलत है। Are you just busy at your work, क्या आप अपने काम में बिजी हो जाओगे, भाई आ रहा है आ जाएगा, मिल लेगा, जाए, चला जाएगा, गलत है ये भी चीज। अपने काम में बिजी नहीं, क्योंकि आप उससे मिलना चाह रहे थे, वो आपका समय चाहेगा, तो आपको उनको समय देना है, ठीक है। Run out the minute you hear a car stop, आपको जैसे ही उनकी आती गाड़ी की आवाज आई, आप जल्दी से एकदम घर से बाहर भागेंगे। एंक्शियस है ना आप, तो अपना एंक्शियस आपको दिखाना भी पड़ेगा। आपको उनसे मिलने की जो तीव्र इच्छा थी उसको व्यक्त करने के लिए आप क्या सबसे पहले एक्शन क्या करोगे, आप भाग के उनके पास जाओगे, उनसे गले हग करोगे। तो मैं कहूंगा ये एक बहुत अच्छी चीज है। Next, call up many times to find out why he she is taking so long. आप उनको 100 बार कॉल लगाओगे, भाई जल्दी आ, क्यों नहीं आ रहा, जल्दी आ, क्यों नहीं आ रहा। इसके कारण एक एक्सीडेंट हो सकता है, ठीक है। तो आप किसी को भी बार बार फोन कॉल मत लगाइए, उनके ऊपर प्रेशर मत बनाइए। आप जितने एंक्शियस हैं इतने एंक्शियस वो भी हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं कहूंगा कि कॉल अप, बार बार उनको कॉल ना लगाया जाए, उनको परेशानी हो सकती है। मैं कहूंगा यहाँ पे जैसे ही उनकी गाड़ी की आप आवाज सुने कि उनकी गाड़ी आपके घर के सामने खड़ी हुई है, आप भाग के जाएं, उनके गले लग जाएं। तो ये चीज जो है क्वेश्चन नंबर 14 का मैं कहूंगा C option is the best option, ठीक है। देख लेते हैं क्या सी है। यस, क्वेश्चन नंबर 14 में सी ऑप्शन है। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं क्या है। तो you find that a person whom you call your friend has been cheating you, what would you do. अब यहां पे क्या बोल रहा है, आपको ये चीज पता चली कि जिस इंसान को आप अपना दोस्त बोलते हो वो आपको चीट कर रहा है, तो उस समय आप क्या करोगे। अब देखो, किसी इंसान को आप अपना दोस्त बोलते हो, ठीक है, तो कॉमन सी बात है आप उसकी दोस्ती जिंदगी भर निप-, निभाना चाहेंगे, तो आप अपना दोस्त नहीं खोना चाहेंगे। आ जाते हैं ऑप्शंस में क्या दिया है, break relation with him और हर, आप उस दोस्ती को खो दोगे, आप ब्रेक कर लोगे अपना रिलेशन, एकदम गलत है, ये गलत है, ठीक है, दोस्ती नहीं खोनी। Give him her tit for tat, tit for tat का मतलब जैसी वो हरकतें हम पे कर रहा है हम भी वैसी हरकतें करने लगे, वो हमसे चीटिंग कर रहा है हम भी उससे चीट करने लगे, गलत है, ये भी गलत है, ठीक है। टिट फॉर टैट वाला ख्याल दिमाग में नहीं आना चाहिए। Make him her realise his और हर मिस्टेक, हम कोशिश करेंगे कि हम उसको उसकी गलती रियलाइज कराएं, अच्छा पॉइंट है, ठीक है, इसको मैं कहूंगा एकदम सही है। अगर वो आपका दोस्त है उसको उसकी गलती महसूस करवाओ। लास्ट पॉइंट में बोला है tell other friends about him और हर, आप जाके दुनिया में ढोल पीटेंगे, दूसरे दोस्तों को बताएंगे कि आपका ये दोस्त क्या कर रहा है, तो यहाँ पे भी आप कहीं ना कहीं अपनी दोस्ती खो देंगे, ये भी गलत है। तो लोगों से जाके चुगली नहीं करनी, ये चुगली करने वाला काम है। तो मैं कहूंगा मेक हिम और her realise his और हर मिस्टेक। जो दोस्त आपको चीटिंग कर रहा है, अगर वो आपका दोस्त है, अगर आप उसको अपनी गलती महसूस करा देते हैं, उसकी गलती उसको महसूस करा देते हैं, तो हो सकता है आपकी दोस्ती भी बची रहे और आपका दोस्त वो जीवन काल के लिए अच्छा बना रहे। तो इस तरीके से मैं कहूंगा क्वेश्चन नंबर 15 का सी जवाब होना चाहिए। बोर्ड करते हैं क्लियर और देखते हैं। यस, क्वेश्चन नंबर 15 का जवाब है सी। तो अपन ने आज यहाँ पे इस वीडियो में फाइनली Situation Reaction Test खत्म किया है। तो हमारा यहाँ पे Situation Reaction Test खत्म हुआ। Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे जब आप विजिट करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा। आपको स्क्रॉल करना है, आपको ntse की वीडियो वॉच करनी है। यहाँ पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के नीचे ntse ऑप्शन आपको मिलेगा, आपको वो क्लिक करना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो Stage 1 चारों टीचर्स आपके सामने, विभूति मैम साइंस कंप्लीट करा रही हैं, राहुल सर मैथ्स कंप्लीट करा रहे हैं, यहीं पे रिया चौहान मैम है जो कि सोशल साइंस कंप्लीट करा रही हैं, और मेरे द्वारा पूरा मैथ्स, mat मतलब mental ability test कंप्लीट कराया जा रहा है। आपको जिनकी वीडियो वॉच करनी है उनकी वीडियो पर क्लिक करिए, स्क्रॉल अप करिए, जो सा टॉपिक देखना है वो टॉपिक वॉच करिए, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी टॉपिक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वीडियो आपके सामने रन होना स्टार्ट। इतना आसान है Magnet Brains के प्लेटफॉर्म पे आ, वीडियोस को वॉच करना। तो 100% फ्री एजुकेशन NTSE platform Magnet Brains आपके लिए लाया है। इस इंफॉर्मेशन को अपने दोस्त, अपने रिलेटिव्स को पास करिए, शेयर करिए और हमारी वीडियोस को लाइक एंड सब्सक्राइब करते रहिए, सो that हम लोग मोटिवेटेड रहें और आप तक जल्दी जल्दी वीडियोस पहुंचे। मिलते हैं एक नए टॉपिक में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.